साथ साथ चीनी कंपनियों पर भी। चीनी कंपनियाँ खासतौर से बलरामपुर चीनी जैसा शहर जहाँ पर हमने देखा है लगातार पिछले हफ्ते से ही, मंडे से ही मुनाफा वसूली हावी होती दिखाई दे रही थी। कल बाजार बंद होते होते दरअसल एक बहुत बड़ी खबर आई और उसका इम्पैक्ट और गहरा पड़ा। तो इन स्टॉक्स में सेल साइड की पोजीशंस काफी रही हैं, अब ये बढ़ेंगी या नहीं ये समझना जरूरी है। चीनी चीनी महँगी ना हो इसीलिए दरअसल सरकार ने एक बड़ा स्टांस लिया है। सरकार कह रही है कि गन्ने के जूस से अब एथेनॉल बनाने के लिए रोक इस समय लगा रहे हैं वो। आ, क्या इंपैक्ट रहेगा इससे, प्राइसेस में कितनी ज्यादा दरअसल स्थिरता आएगी या फिर कमजोरी आती दिखाई दे सकती है, और ये लार्जली चीनी कंपनियों पर कैसे हावी पड़ेगा, क्योंकि ज्यादातर चीनी कंपनियाँ शुगर जब प्रोड्यूस कर रही थी वो एथेनॉल की तरफ भी चीनी को डाइवर्ट करती आई हैं पिछले कुछ सालों में। शेरखान बाय बीएनपी पारिबा के deputy vice president Kaustubh Pawaskar हमारे साथ जुड़ गए हैं। कौस्तभ, ऐसा लग रहा था कि बाजार में किसी ना किसी को भनक थी कि चीनी के लिए कुछ ऐसा डेवलपमेंट आएगा। कल बाजार बंद होते होते वो सरकार की तरफ से स्टेटमेंट भी आ गया या फिर नोटिफिकेशन भी जारी हो गया कि शुगर केन जूस का इस्तेमाल नहीं होगा एथेनॉल बनाने के लिए। ये खबर क्या पूरी तरह से फैक्टर इन हो चुकी है या फिर कुछ और पेन देखने को मिलेगा? सबसे पहले इसका जवाब दीजिए।
देखिए, स्टॉक प्राइसेस ऑलरेडी करेक्ट हो गए। अगर हम देखेंगे तो पिछले दो दिन में आ, काफी गिरावट आ गई और जब तक क्लैरिटी नहीं आता है मेरे हिसाब से थोड़ा बहुत you know stock sugar companies के भाव थोड़े बहुत अंडर प्रेशर रह सकते हैं, because कितना इम्पैक्ट होगा अर्निंग्स पे, शुगर कंपनीज पे, क्या प्रोडक्शन वो इथेनॉल का करेंगे, कितना करेंगे, ये सब मायने रखता है। You know sugar production का सिनारियो कैसे है, बिल्डअप होता है नेक्स्ट दो तीन महीने में, गवर्नमेंट शुगर ईयर 2023-24 में क्या एथेनॉल प्राइसेस डिटरमाइन करती है, और you know sugar के भाव अगर हम देखेंगे अभी forty one rupees पर केजी है, एक्स मिल फोर्टी फोर्टी वन रुपीज, वो काफी अच्छे हैं। तो अगर शुगर बिजनेस के और कंपनीज जाती है तो वहाँ पे उनके मुनाफे काफी अच्छे रहते हैं। तो ये सबका ये काफी सारे फैक्टर्स है जो डिटरमाइन करेंगे कि क्या you know earning prospect रह सकते हैं एफवाई 2025 में। बट अगर अभी हम uh, uh, मतलब ओवरऑल अगर हम देखेंगे तो ऑब्वियसली हमें जूस से एथेनॉल नहीं बनाना है, we have to produce it by B heavy molasses, जिसमें रियलाइजेशन कम, कम है compare to what if we manufacture with juice और सिरप, तो वहाँ पे थोड़ा प्रॉफिटेबिलिटी पे इम्पैक्ट uh, रह सकता है अगर ये uh, जो जिस तरीके का गवर्नमेंट नोटिफिकेशन है अगर ये बरकरार रहता है पूरे सीजन के लिए तो।
आज जूस का क्या सीन?
गाबा सर है नहीं। लो। नहीं सतपुते साहब, चीनी स्टॉक्स, बलरामपुर चीनी, उससे, उसी के थ्रू मूड समझ लेता हूं। क्या करोगे आप?
आशीष जी देखिए, बलरामपुर चीनी का अगर आप चार्ट देखें तो एक, एक हेवी शॉर्ट हुआ है, but at the same time हमें थोड़ा ये भी टेक्निकली समझना पड़ेगा ये शॉर्ट कहाँ से हुआ है। 480 490 के लेवल से ये टूटा है करीबन 400 के लेवल तक, जो कि इसका आप कह सकते हैं 200 डीएमए का सपोर्ट जोन है। तो मुझे लगता है एट दिस लेवल शॉर्ट करना तो डेफिनेटली डिफिकल्ट होगा। प्रोबेबली, प्रोबेबली एक पुल बैक मिलेगा, वो पुल बैक एक स्विंग ट्रेड होगा इंट्राडे के हिसाब से, जो करीबन 425 430 तक जा सकता है। तो आप कह सकते हैं रेंज डिफाइंड है, पोजिशनल ट्रेड जो है इसका वीक ही है, लेकिन इंट्राडे स्विंग मिलेगा 400 से लेके 430 तक। लेकिन ये स्विंग सिर्फ इंट्राडे के लिए होगा। वैसे आप देखें तो स्ट्रक्चर जो है इसका अभी भी खराब ही है, तो technically it's a sell on rise. तो आप समझ रहे हो ना <laughs> बात को कि इंट्राडे स्विंग मिलेगा, लेकिन positionally it's a sell on rise.
Okay भाई, ये है रणनीति। हाँ, ये ध्यान रखिएगा, बलरामपुर जो है कल कर्ब, बलरामपुर और नालको कल एफएनओ कर्ब में जुड़ते हुए।